नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की भर्ती को लेकर एक और बड़ी खबर आ रही है और ये बड़ी खबर इसलिए भी है क्योंकि अगर ये नियम इस भर्ती के ऊपर लागू होता है जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं तो ग्रुप सी की बाकी भर्तियां भी इसके दायरे में आने वाली हैं, ग्रुप डी की भर्ती भी इसके दायरे में आने वाली है। वो तो वीडियो में आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपको लगता है कि आपका विश्वसनीय चैनल सही खबर आप तक पहुंचाता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों, टीजीटी भर्ती के ऊपर पहले ही दो केस हो रखे थे, आपको पता है। एक तो एस्टेट का कुछ मामला था और एक था अनुभव का, यानी कि एक्सपीरियंस के लिए कोर्ट केस किया गया था, जिस कारण से टीजीटी रिजल्ट रुका हुआ था। अब इसमें एक और नया मामला सामने आया है। ये देखिए, हरियाणा की सरकारी भर्तियों में सामाजिक आर्थिक मानदंड के पाँच अंक टीजीटी भर्ती में देने पर हाई कोर्ट की रोक। यानी कि फिलहाल Socio-Economic क्राइटेरिया के पाँच अंक टीजीटी भर्ती में देने पर रोक लगा दी गई है। दूसरी भर्तियों पर भी पड़ सकता है असर। असर साथियों लाजमी है, क्योंकि जो नियम इस भर्ती में है Socio-Economic क्राइटेरिया का, वही नियम और भर्तियों में है। और अगर टीजीटी में इसके ऊपर रोक लग सकती है तो बाकी भर्तियां भी इसके दायरे में आने वाली हैं। लेकिन क्या इनके ऊपर रोक जारी रहेगी या क्या मामला रहेगा, उसके ऊपर विस्तार से चर्चा करेंगे। हालांकि आपको पता होगा हाई कोर्ट ने पहले Socio-Economic क्राइटेरिया के अंकों की प्रशंसा भी की थी। जब साथियों शुरुआत में लागू किए गए थे उस समय प्रशंसा की गई थी माननीय हाई कोर्ट के द्वारा कि सरकार का यह फैसला सराहनीय है कि गरीब परिवारों को जिन्होंने सरकारी रोजगार नहीं देखा उनको रोजगार दिया जा रहा है। लेकिन अब सरकार का नियम है कि एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से जिनकी कम आय है उन्हें पाँच अंक देने का जो प्रावधान किया है उसके ऊपर पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट में चुनौती दी गई है। हाई कोर्ट ने अंतरिम आदेश पारित कर इन अंकों के ऊपर रोक लगा दी है। हालांकि अभी तक इसके ऊपर अंतिम फैसला नहीं हुआ है साथियों। अब मेन मुद्दे की बात यही है साथियों कि इसके ऊपर अंतिम फैसला नहीं आया है और जो आखिरी फैसला होगा उसके लिए साथियों नेक्स्ट डेट तय की गई है इकतीस एक दो हज़ार चौबीस, यानी कि इकतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को इसकी सुनवाई होनी है। अब इसमें इकतीस जनवरी को क्या निकल कर आएगा वो सब बातें भविष्य के गर्भ में है। लेकिन साथियों ज़्यादा आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सीईटी के ऊपर जो केस था वो सरकार की तरफ से जिस प्रकार से 19 दिसंबर को उसका समाधान निकाला गया, तो उम्मीद है सभी को इसका भी जल्दी ही समाधान निकल कर आएगा। और अब इसमें जो टीजीटी वालों को कुछ निराशा है, क्योंकि जो रिजल्ट की प्रक्रिया है वो कुछ लेट हो सकती है, यानी कि वैसे भी अगर माना जाए तो 31 जनवरी तक तो इनका रिजल्ट अब चला ही गया है। अब 31 जनवरी के बाद ही साथियों यह प्रोसेस आगे बढ़ेगा। और भर्तियों से रिलेटेड जानकारी के लिए आप चैनल के साथ बने रहें। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।